नमस्कार दोस्तों, टारगेट विद P S Parihar में आपका स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि सुबह के इस वीडियो में ऐसी खबरें रहती हैं जो विभिन्न समाचार पत्र पर छाई हुई रहती हैं। तो दोस्तों, ऐसी जो प्रमुख खबरें हैं उनकी हेडलाइंस हैं कि UPTET 2018 के ADMIT CARD आप लोग आज से डाउनलोड कर सकते हैं। मंगलवार को ये डाउनलोड नहीं हो पाया था। और इसमें एक चीज़ और, एक डॉक्यूमेंट्स मांगा गया है, जब आप परीक्षा देने जाएंगे उसके बारे में हम लोग बात करेंगे। और फिर है एसएससी भर्ती घोटाला 2017, उसके बारे में एक अपडेट है। फिर उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा सहायक सांख्यिकी अधिकारी के प्रवेश पत्र जारी कर दिए गए हैं, इसकी परीक्षा अगले महीने होने वाली है। उत्तर प्रदेश पुलिस की जो परीक्षा हुई थी 25 और 26 तारीख को, उसके री एग्जाम की आंसर की अपलोड कर दी गई दी गई है, आप लोग उसको मिला लीजिए। और rrb alp technician के रिजल्ट की डेट आ गई है, ये जो रिजल्ट है ये 5 नवंबर को आएगा। तो ठीक है दोस्तों, आइए शुरू करते हैं। आगे बढ़ने से पहले जो नए व्यूवर हैं, जो नए मित्र हैं, जिन्होंने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, तो पहले आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके बाद में ये बेल आइकन है इसको भी क्लिक कर दीजिए। दोस्तों, अगर आप लोग किसी भी सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं तो ये चैनल आपके लिए है। इस चैनल के माध्यम से आप लोगों को विभिन्न भर्तियों के बारे में सारे अपडेट्स दिए जाते हैं, चाहे वो स्टेट लेवल कोई वैकेंसी हो या सेंट्रल की कोई भर्ती हो या भर्ती से संबंधित कोई हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट का आर्डर इत्यादि। तो सबसे पहली खबर छपी हुई है सभी समाचार पत्रों में, वो है UPTET 2018 का प्रवेश पत्र आज से डाउनलोड करें। और लिखा हुआ है कि उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी कि UPTET 2018 का प्रवेश पत्र बुधवार अपराह्न से अभ्यर्थी डाउनलोड कर सकते हैं। परीक्षा 18 नवंबर को प्रदेश के सभी जिलों में दो हज़ार एक सौ तिरपन केंद्र पर होगी। रायबरेली, प्रयागराज व गाजीपुर जिलों में केंद्र तय होने में देरी होने से मंगलवार को प्रवेश पत्र वेबसाइट पर अपलोड नहीं हो सका। परीक्षा नियामक प्राधिकारी सचिव अनिल भूषण चतुर्वेदी ने बताया कि प्रदेश भर के तय केंद्रों पर परीक्षार्थियों का आवंटन पूरा हो गया है। एनआईसी प्रवेश पत्र वेबसाइट आप लोग ये देख लीजिए, आप लोगों ने इसे फार्म भरा था, वही वेबसाइट है। और यहाँ से दोपहर को लिखा हुआ है, बुधवार दोपहर से वेबसाइट पर जाकर अपलोड कर सकते हैं। एक चीज़ और इन्होंने बताई है कि जब विद्यार्थी परीक्षा देने जाएं तो फोटोयुक्त पहचान पत्र, एक आईडी और प्रशिक्षण योग्यता के प्रमाण पत्र या फिर किसी सेमेस्टर के निर्गत अंक पत्र के की मूल प्रति के साथ लाना अनिवार्य है। तो दोस्तों, ये डॉक्यूमेंट्स आप लोग जरूर ले लीजिएगा, एक आधार कार्ड या वोटर कार्ड और उसके बाद में एक प्रशिक्षण योग्यता का प्रमाण पत्र हो या किसी सेमेस्टर का अंक पत्र हो, तो ये आवश्यक डॉक्यूमेंट्स मांगे हैं। और जिन अभ्यर्थियों के आवेदन निरस्त किए गए थे उनकी सूची भी वेबसाइट पर अपलोड कर दी गई है। तो ये दो तीन सूचनाएं थीं यूपीटीटी से संबंधित। उसके बाद में जो अभी हाल ही में सरकार ने आदेश दिया था कि बहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती जो 2011 में जो टीटी पास थे उनके लिए जो हुई थी, उनकी जो फीस वापसी करनी थी, जिन विद्यार्थियों को चयन नहीं होता, चूँकि अलग अलग ज़िलों से अलग अलग आवेदन करना था तो लोगों ने पंद्रह पंद्रह बीस बीस हज़ार रुपये के आवेदन किए थे। तो सरकार ने ये निश्चय किया है कि उनकी फ़ीस वाप, वापस की जाए। तो उसी के बारे में ये खबर है कि हर ज़िले से आवेदन शुल्क वापसी आसान नहीं। तो कुछ समस्याएँ हैं कि किस तरीके से पैसा वापस होगा, इसी को लेकर के इसमें खबर छपी हुई है। तो उसके बाद में एक और खबर है, इकतालीस हज़ार जो शिक्षक भर्ती हुई है, उसके बाद में जो बेसिक शिक्षा के जो सचिव है, उन्होंने निर्देश दिए हैं कि जितने भी प्राथमिक विद्यालय में जो अध्यापक हैं, उनकी जातिवार गणना की जाए और ये देखा जाए कि किस कैटेगरी, किस वर्ग का के कितने अभ्यर्थी अध्यापक हैं। और उसके बाद में अगर कोई किसी खास वर्ग का अभ्यर्थी कम है तो उनके लिए उसी तरीके का रिजर्वेशन दिया जाए। कहीं ऐसा तो नहीं है कि आरक्षण के नियमों का पालन नहीं हो पा रहा हो। तो उसी के लिए ये गणना होगी अध्यापकों की, उनकी जाति के आधार पर। तो ये लिखा हुआ कि बेसिक शिक्षा परिषद के डेढ़ लाख से अधिक स्कूलों में पढ़ाने वाले शिक्षकों की जातिवार गणना होने जा रही है। परिषद मुख्यालय ने इस संबंध में बेसिक शिक्षा अधिकारियों को निर्देश जारी कर दिए हैं। सभी जिलों से तय प्रोफार्मा पर एक सप्ताह में ईमेल पर रिपोर्ट मांगी गई है। अफसरों का कहना है कि ये कदम आगामी शिक्षक भर्ती के तहत उठाया गया है। बेसिक शिक्षा के अपर मुख्य सचिव डॉक्टर प्रभात कुमार ने उन्नीस सितंबर की समीक्षा की बैठक में निर्देश दिया था कि जिलावार सहायक अध्यापकों के रिक्त पदों की श्रेणीवार सूचना उपलब्ध कराई जाए। तो दोस्तों, यही देखना है कि कहीं बैकलॉग इत्यादि की सीटें कोई खाली तो नहीं रह गई हैं। अगर खाली हो गई हो तो उनको जल्दी से भरा जाए। इसके बाद में जो एसएससी की सीजीएल 2017 के बारे में जो चर्चा आजकल हो रही है कि ये भर्ती रद्द होगी, चूँकि ये सुप्रीम कोर्ट ने अपना कड़ा रुख अख्तियार किया है तो उसके बारे में ये सूचना छपी हुई है कि सीजीएल परीक्षा 2017 में गड़बड़ी व प्रश्न पत्र आउट होने के आरोप में शीर्ष कोर्ट के कड़े रुख से एसएससी यानी कर्मचारी चयन आयोग की तो किरकिरी हुई, उसके लिए परीक्षा को नए सिरे से कराना बड़ी चुनौती हो सकती है। वजह यह है कि इसकी टीयर वन की परीक्षा का परिणाम भी जारी हो चुका है, जबकि टीयर टू की परीक्षा यदि पर यदि कोर्ट का कोई निर्णय आता है तो एसएससी को अभ्यर्थियों के विरोध का सामना करना पड़ सकता है। भ्रष्टाचार का आरोप लगाकर अभ्यर्थी पूरी परीक्षा को ही रद्द करने की मांग कर रहे हैं। गौरतलब है कि एसएससी ने सीजीएल टीयर टू की ऑनलाइन परीक्षा में तकनीकी गड़बड़ी के चलते 21 फरवरी दो को 206 केंद्रों की परीक्षा निरस्त कर दी थी। एसएससी मध्य क्षेत्र के क्षेत्रीय निदेशक राहुल सचान का कहना है कि शीर्ष कोर्ट में फिलहाल सुनवाई हो रही है। अगर परीक्षा रद्द करने का कोई आदेश होता है और यदि टीयर टू के संबंध में ही कोई आदेश होगा तो इसकी पुनर्परीक्षा चार से पाँच दिनों में कराई जा सकती है। दोस्तों, एसएससी बहुत बड़ी संस्था है जो ये परीक्षा कराता है कर्मचारी चयन आयोग, लेकिन इसमें धांधली बहुत ज़्यादा बहुत समय से हो रही है। इसके बारे में कोई व्यापक आंदोलन नहीं हो पा रहा था, छुटमुट छोटे मोटे आंदोलन हो रहे थे, लेकिन ये सुप्रीम कोर्ट का जो नया ये आर्डर आने वाला है ये बहुत बड़ा मील का पत्थर साबित होगा। विद्यार्थी बहुत ज़्यादा परेशान थे, कटाव बहुत ज़्यादा जा रहा था, लोगों को समझ में नहीं आ रहा था कि ऐसा क्यों हो रहा है। चूँकि एसएससी के विद्यार्थी काफ़ी बिखरे हुए होते हैं और इनकी एज भी बहुत कम होती है, तो इनका संघ और आंदोलन ये ज़्यादा उनके होते नहीं हैं, इस वजह से ये बात ज़्यादा चर्चा में नहीं आई थी। लेकिन ये ये बात साबित हो चुकी है कि एसएससी में बड़े पैमाने पर गड़बड़ियाँ होती रही हैं। उसके बाद में।